नमस्कार दोस्तों, ये video editorial compilation for mains का पार्ट है। आप प्लेलिस्ट में जाके एडिटोरियल की वीडियोस पेपर वाइज और टॉपिक वाइज देख सकते हो। और अगर आप दिसंबर 2019 के बाद की वीडियोस को देखना चाहते हो तो वीडियो के नीचे मौजूद ज्वाइन बटन की सहायता से आप मेंबरशिप को ज्वाइन कर सकते हो। चलिए डिस्कशन स्टार्ट करते हैं।
आप जीएस पेपर टू के इस टॉपिक से और जीएस पेपर फोर से भी इस आर्टिकल को रिलेट कर सकते हो। डिस्कशन स्टार्ट करने से पहले आप एक क्वेश्चन का आंसर दीजिए। आपको क्या लगता है जो पॉलिटिकल पार्टीज हैं उनको भी RTI एक्ट 2005 के तहत आना चाहिए या फिर नहीं आना चाहिए? मतलब जैसे हम किसी गवर्नमेंट डिपार्टमेंट से, गवर्नमेंट अथॉरिटी से इंफॉर्मेशन मांग सकते हैं RTI लगा के, क्या हमारे पास ये पावर होनी चाहिए सिटीजन्स के पास कि हम पॉलिटिकल पार्टीज से भी इंफॉर्मेशन मांग सकें कि भैया आपने जो मीटिंग रखी थी कैंडिडेट्स डिसाइड करने के लिए, उस मीटिंग्स की डिटेल्स हमें बताइए। आप हमें ये बताइए किससे आपको कितना चंदा प्राप्त हुआ। क्या सिटीजन्स के पास ये सब पूछे जाने की पावर होनी चाहिए या फिर नहीं होनी चाहिए? देखो, सिस्टमेटिक ढंग से डिस्कस करते हैं। RTI एक्ट 2005 के सेक्शन 2H में ये लिखा हुआ है, पब्लिक अथॉरिटी का मतलब है कोई भी अथॉरिटी बॉडी या फिर सेल्फ गवर्नमेंट का इंस्टीट्यूशन जिसे इस्टाब्लिश किया गया है पार्लियामेंट के द्वारा या फिर संविधान के किसी आर्टिकल के तहत। इसके अंदर देखो वो एनजीओज भी आते हैं जिनको डायरेक्टली इनडायरेक्टली फंडिंग प्राप्त हो रही है अप्रोप्रिएट गवर्नमेंट से। तो ये डेफिनेशन है RTI एक्ट 2005 के सेक्शन 2H में कि कौन सी अथॉरिटीज RTI के दायरे में आएंगी और कौन सी नहीं आएंगी। इसके रिगार्डिंग देखो एक पिटीशन फाइल की गई, एक्टिविस्ट हैं काफ़ी फेमस सुभाष अग्रवाल, कि पॉलिटिकल पार्टीज को भी RTI के दायरे में आना चाहिए। मामला गया सीआईसी के पास, यानी सेंट्रल इंफॉर्मेशन कमीशन के पास। सेंट्रल इंफॉर्मेशन कमीशन ने अपने फाइनल वर्डिक्ट में ये कहा पॉलिटिकल पार्टीज जो हैं उनको गवर्नमेंट फ्री लैंड एलोकेट करती है अपना ऑफिस इस्टाब्लिश करने के लिए, उनको फ्री एयर टाइम मिलता है रेडियो पर या फिर न्यूज चैनल्स पर, और उनको इनकम टैक्स एक्ट के तहत भी काफ़ी एग्जम्पशन मिलता है। तो वो गवर्नमेंट से इतनी सारी सुविधाएं प्राप्त कर रही हैं, तो वो काइंड ऑफ पब्लिक अथॉरिटी हैं, उनको भी RTI एक्ट के तहत आना चाहिए। ये वर्डिक्ट दिया गया था सेंट्रल इंफॉर्मेशन कमीशन के द्वारा 2013 में। ये देखो बहुत ही ज़्यादा हिस्टोरिक जजमेंट था और इस जजमेंट में सेंट्रल इंफॉर्मेशन कमीशन ने आदेश दिया पार्टीज को कि आप पब्लिक इंफॉर्मेशन ऑफिसर इस्टाब्लिश कीजिए अपनी विभिन्न डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर्स में, और जो आपका सेंट्रल हेडक्वार्टर है वहां पे आप अपील सुनने के लिए एक सेंट्रल पब्लिक इंफॉर्मेशन ऑफिसर भी नियुक्त कीजिए। छह हफ्तों के अंदर अंदर हमारे इस जजमेंट का आप पालन कीजिए। तो क्या पॉलिटिकल पार्टीज ने सेंट्रल इंफॉर्मेशन कमीशन के इस वर्डिक्ट का पालन किया? नहीं किया।
जो हमारी पॉलिटिकल पार्टीज हैं उन्होंने सेंट्रल इंफॉर्मेशन कमीशन के इस वर्डिक्ट को मानने से साफ तौर पर इनकार कर दिया। उसके बाद देखो काफ़ी समय बीत चुका है, 2019 में एक पिटीशन फाइल की गई थी सुप्रीम कोर्ट में कि पब्लिक जो हमारी पॉलिटिकल पार्टीज हैं उनको पब्लिक अथॉरिटी डिक्लेयर किया जाए ताकि वो भी RTI एक्ट के तहत आएँ। मामला अभी सुप्रीम कोर्ट में पेंडिंग है। तो अब हम देखो इस बात पर डिस्कस करते हैं कौन से ऐसे आर्ग्यूमेंट्स हैं जो ये एडवोकेट करते हैं अगर पॉलिटिकल पार्टीज RTI एक्ट 2005 के अंतर्गत आती हैं तो बहुत सारे फायदे हो सकते हैं। देखो सबसे पहला फायदा तो ये होगा पॉलिटिकल पार्टीज की फंक्शनिंग में काफ़ी ज़्यादा इंप्रूवमेंट आएगी। जनता को RTI की सहायता से ये पता लगेगा कि कैसे इंटरनल फैसले लिए जाते हैं किसी पॉलिटिकल पार्टी के अंदर। जब किसी पर्सन को टिकट देनी होती है किसी कंस्टिट्यूएंसी से चुनाव लड़ने के लिए, कौन सी बातों का ध्यान रखा जाता है, किसी पॉलिटिकल पार्टी के अंदर इंट्रा पार्टी डेमोक्रेसी कितनी है, क्या किसी एक पर्सन की विम्स एंड फैंसीज से फैसले लिए जाते हैं या फिर पॉलिटिकल पार्टी के अंदर भी चर्चा होती है सिस्टमेटिक ढंग से और उसके बाद फैसले लिए जाते हैं। इससे भी ज़्यादा पॉलिटिकल पार्टी को क्या कॉर्पोरेट ग्रुप से चंदा हासिल हो रहा है, और क्योंकि देखो कॉर्पोरेट ग्रुप से ज़्यादा चंदा प्राप्त होता है ना, और वो पॉलिटिकल पार्टी इलेक्शन जीत जाती है तो सत्ता में आने के बाद वो उस कॉर्पोरेट ग्रुप की किसी ना किसी प्रकार से डायरेक्टली इनडायरेक्टली मदद करेंगी। तो इससे जो क्रोनी कैपिटलिज्म जो टर्म होती है वो बढ़ता है, कॉर्पोरेट ग्रुप्स और पॉलिटिकल पार्टीज के बीच जो नेक्सस है वो बढ़ता है और ये डेमोक्रेसी के लिए अच्छी बात नहीं है। तो जनता को RTI की सहायता से ये पता लगेगा कि फंडिंग कहाँ से प्राप्त हो रही है पॉलिटिकल पार्टीज को, क्या कोई एक कॉर्पोरेट ग्रुप बहुत ज़्यादा फंडिंग दे रहा है पॉलिटिकल पार्टी को या फिर नहीं दे रहा है। कहने का मतलब ये है इन सब पॉइंट्स की सहायता से पॉलिटिकल पार्टीज की फंक्शनिंग में काफ़ी ज़्यादा ट्रांसपेरेंसी आएगी। और अगर देखो पॉलिटिकल पार्टीज में ट्रांसपेरेंसी आएगी, ये हमारी डेमोक्रेसी के लिए बहुत ही ज़्यादा अच्छा है, क्योंकि संविधान ने तो देखो स्टेट के विभिन्न ऑर्गन्स को इस्टाब्लिश कर दिया है या फिर ऐसा प्रोविजन कर दिया है, लेकिन हमारी डेमोक्रेसी में पॉलिटिकल पार्टीज का बहुत ही ज़्यादा अहम रोल है। पॉलिटिकल पार्टीज सरकार बनाती हैं, पॉलिटिकल पार्टीज एक लिंक का काम करती हैं। जो लोग गवर्नेंस में शामिल होते हैं उनके बीच में और जनता के बीच में, जनता के जो इंटरेस्ट हैं उनको पहुंचाया जाता है सरकार तक पॉलिटिकल पार्टीज के द्वारा। अगर उनकी इंप्रूवमेंट इंप्रूव होती है तो इसका सीधा-सीधा असर हमारी डेमोक्रेसी की मजबूती पर पड़ता है। इससे राइट टू इंफॉर्मेशन एक्ट 2005 को लाने का जो ऑब्जेक्टिव था वो भी सिद्ध होगा। RTI एक्ट का जो प्रियम्बल है उसमें RTI के ऑब्जेक्टिव के बारे में लिखा हुआ है कि सिटीजन्स को इन्फॉर्म बनाना, करप्शन को कंटेन करना और गवर्नमेंट की अकाउंटेबिलिटी को फिक्स करना।
ये ऑब्जेक्टिव है RTI एक्ट का। अगर पॉलिटिकल पार्टीज RTI एक्ट 2005 के अंतर्गत आती हैं तो RTI एक्ट का जो ऑब्जेक्टिव है वो और अच्छे से सिद्ध होगा। लेकिन देखो, बहुत सारे आर्ग्यूमेंट्स ऐसे भी हैं जो कहते हैं पॉलिटिकल पार्टीज को RTI एक्ट 2005 के दायरे में नहीं लाना चाहिए। सबसे पहला आर्ग्यूमेंट तो यही है, कॉम्पिटिटर जो है, एक पॉलिटिकल पार्टी RTI एक्ट का सहारा लेगी, दूसरी पॉलिटिकल पार्टी की इंटरनल बातों को बाहर लाने के लिए, उनको मेलाइन करने के लिए, तो इससे जो पॉलिटिक्स है वो और ज़्यादा कॉम्पिटिटिव हो जाएगी। मतलब इसके नेगेटिव जो इम्पैक्ट होंगे वो भी होंगे पॉलिटिक्स में। सेकंड पॉइंट, ऑलरेडी देखो पॉलिटिकल पार्टीज काफ़ी सारे एक्ट के अंतर्गत आती हैं। इनकम टैक्स एक्ट के तहत उनको इंफॉर्मेशन डिस्क्लोज करनी होती है, वो पीपल्स रिप्रेजेंटेशन एक्ट 1951 के अंतर्गत भी आती हैं और बहुत सारे प्रोविजंस उन पर एप्लीकेबल होते हैं। तो RTI एक्ट 2005 के तहत लाने से कोई खास फर्क नहीं पड़ेगा। नेक्स्ट पॉइंट ये दिया जाता है कि पॉलिटिकल पार्टीज के पास इतना इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं होता, उनकी जो मीटिंग्स होती हैं वो इनफॉर्मल होती हैं, वो अपनी मीटिंग्स की जो माइन्यूट डिटेल्स हैं वो क्लासीफाई करके नहीं रखते और उनको अपने डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर में अलग से पर्सन की नियुक्ति करनी होगी। सेंट्रल हेडक्वार्टर में भी काफ़ी इंफ्रास्ट्रक्चर उनको चाहिए, बहुत सारी RTI लगाई जाएंगी उनका जवाब देने के लिए, तो उनके पास इतना इंफ्रास्ट्रक्चर होता नहीं कि वो हर एक RTI का जवाब दे सकें। ये तीसरा पॉइंट है जो दिया जाता है कि पॉलिटिकल पार्टीज को राइट टू इंफॉर्मेशन एक्ट 2005 के तहत नहीं लाना चाहिए। तो इस प्रकार से हमने दोनों तरफ के आर्ग्यूमेंट्स को डिस्कस किया। लेकिन क्वेश्चन ये उठता है, नया क्या हुआ है? ये इशू तो पुराना है और केस सुप्रीम कोर्ट में पेंडिंग भी है। नया देखो ये हुआ है, सुप्रीम कोर्ट ने हाल ही में एक वर्डिक्ट दिया, DAV college trust and management society versus director of public instructions case में। इस केस में सुप्रीम कोर्ट ने यह कहा, वो नॉन गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशंस, वो एनजीओज जिनको सरकार से फंडिंग मिलती है डायरेक्टली या फिर इनडायरेक्टली, वो पब्लिक अथॉरिटी है RTI एक्ट 2005 के सेक्शन 2H के तहत। मतलब अगर कोई सिटीजन RTI लगाता है और उन एनजीओज की जिनको फंडिंग मिलती है सरकार से, उनकी फंक्शनिंग जानने के लिए कोई इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करना चाहता है RTI से और लगा देता है RTI, तो उन एनजीओज को इंफॉर्मेशन देनी होगी RTI एक्ट 2005 के तहत। तो अब सीधा-सीधा आप लिंक कीजिए, नॉन गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशंस उनको अगर गवर्नमेंट से डायरेक्टली इनडायरेक्टली फंडिंग प्राप्त हो रही है तो वो अब पब्लिक अथॉरिटी है RTI एक्ट के तहत। ये वर्डिक्ट सुप्रीम कोर्ट के द्वारा दिया जा चुका है।
दूसरी तरफ पॉलिटिकल पार्टीज को भी तो फंडिंग प्राप्त होती है ना डायरेक्टली इनडायरेक्टली गवर्नमेंट से। उनको बहुत ज़्यादा सस्ता लैंड मिलता है सिटी में जहाँ पे लैंड की कीमत इतनी ज़्यादा होती है, उनको और बहुत ज़्यादा बेनिफिट्स मिलते हैं गवर्नमेंट से, तो वो भी तो पब्लिक अथॉरिटी होनी चाहिए ना सुप्रीम कोर्ट के इस वर्डिक्ट के अनुसार। तो राइटर जो हैं वो होप जाहिर करते हैं कि इस वर्डिक्ट के आने के बाद अब पॉलिटिकल पार्टीज से संबंधित जो केस हैं उसमें भी सुप्रीम कोर्ट इसी प्रकार का फैसला देगी कि पॉलिटिकल पार्टीज भी पब्लिक अथॉरिटी हैं, RTI एक्ट के तहत उनको भी इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करनी होगी RTI लगाए जाने पर। तो ये पूरा नया मामला हुआ है। लास्ट में एक बात ये बोली जाती है, देखो अल्टीमेटली अगर गवर्नमेंट बेनिफिट्स प्रोवाइड करती है पॉलिटिकल पार्टीज को, आप एक बात बताइए गवर्नमेंट को पैसा कहाँ से प्राप्त होता है? हम सब लोग पैसा देते हैं गवर्नमेंट को, मतलब जनता से ही तो रेवेन्यू प्राप्त होता है ना। गवर्नमेंट के पास जो पैसा होता है वो जनता का पैसा होता है, तो गवर्नमेंट वो पैसा देती है इनडायरेक्टली पॉलिटिकल पार्टीज को, तो जनता को भी तो अधिकार होना चाहिए ना कि हमारा पैसा जिस अथॉरिटी को दिया जा रहा है वो अथॉरिटी हमारे पैसे का किस प्रकार से इस्तेमाल कर रही है। यही तो डेमोक्रेसी है कि जनता को पूरा पूरा अधिकार है कि उसका टैक्स रूपी पैसा किस फॉर्म में इस्तेमाल हो रहा है। तो ये पूरा इशू हमने डिस्कस किया, पॉलिटिकल पार्टीज को RTI एक्ट के तहत आना चाहिए या फिर नहीं आना चाहिए। चलते हैं आगे, क्वेश्चन देख लीजिए जो आपको अटेम्प्ट करना है। क्या आपको लगता है पॉलिटिकल पार्टीज को राइट टू इंफॉर्मेशन एक्ट के दायरे में आना चाहिए? जस्टिफाई योर आंसर. 250 वर्ड्स में आपको इस क्वेश्चन का आंसर देना है। 15 मार्क्स का ये क्वेश्चन है।
इस डिस्कशन में फिलहाल इतना ही है। Thank you, thank you very much for discussion.